वैसे तो टीवी सीरियल्स में काम करने वाली अभी नेतरियों को तो अक्सर अपने सीरियल्स में प्यार के बदले प्यार ही मिलता है जहां वो अपने पार्टनर से बेंतिहाब प्यार करती है जसके चलते इन्हें बेशुमार प्यार हासिल होता है लेकिन दोस्तों कि आप जान तो फिर आईए जानते हैं के तोरान एक्टर करण सिंग ग्रोवर को पसंद करने लगी थी और इनने डेट भी करने लगी थी जिसके चलते इन्होंने साल 2012 में शादी भी कर ली थी लेकिर इनकी शादी सिर्फ व सिर्फ दो ही साल चली क्योंकि करण सिंग ग्रोवर ने इनने धोका दे कर किसी और का हाथ और इसी वज़े से इनका शादी और प्यार पर से हमेशा हमेशा के लिए विश्वास उठ चुका है तीवी की ब्यूटिफुल आक्ट्रस निशा रावल ने भी अपने पती करण महरा से प्यार में धोका खाया है जी हाँ ये तो करण से बेंतेहा प्यार करती थी इसलिए इन्होंने 24 नवंबर 2012 कोन से शादी करके घर भी बसा लिया अगर करण इन्हें शादी के बाद में बहुत टॉर्चर करते थी जिसके चलते इन्होंने करण को तलाख दे दिया जनके साथ इस सीरियल छोटी बहु में काम करके उन्हें डेट करने लगी थी और साथ सालों के बाद इन्होंने तो अविनाश के साथ शादी करने का फैसला कर लिया था लेकिन जब तक ये उनसे शादी करती उससे पहले ही अविनाश इन्हें धोका दे कर हमेशा हमेशा के लिए चले गया तीवी की ब्यूटिफल अक्टरस दिव्यांका त्रिपाथी ने सेरियल बनू में तेरी दुलहन के अक्टर शरद मलहुतरा को पूरे आठ सालों तक अपना बॉइफरेंट बनाया था मगर जब दिव्यांका ने उससे शादी के लिए हां कहा तो शरद ने इनके साथ खाए सभी प्यार के कस्में को भूल कर इनसे ब्रेक अप कर लिया तब ही तो इन्हें शरद से प्यार में पूरी तरह से धोका मिला है टीवी के सबसे क्यूट अक्टरस शिवांगी जोशी ने भी प्यार में धोका खाया है जी हाँ खबरों के मताबिक बता दे हिन्हें अक्टर मौसन खान से प्यार में धोका मिला है हलागे अभी तक इस बात की कोई पकी ख़बर नहीं है कि इन्हें प्यार में धोका ही मिला है तो दोस्तों आपके हिसाब से प्यार में धोका खाई हुई इन अभी नेत्रियों को अपनी लाइफ में मुव आउन कर लेना चाहिए आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले